हेलो दोस्तों मैं ललीता दहिया स्वागत है आपका स्टड़ी आई क्यू आई ये सिंधी चैनल पे दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले हैं केंद्रिया फिल्म प्रमाणन बोर्ड के बारे में सैंसर्शिप के बारे में सैंसर्शिप कितने तरीके की होती है और ये बेसिकली चर्चा में क्यूं आया मुद्दा बेसिकली संदर्ब ये है कि 2013 में और अलग-अलग समय पे काफी सारी समितिया बनी थी सैंसर्शिप के संदर्ब में तो बेसिकली दो समितियों का नाम याद र से हटकर फिल्मों के लिए आयू आधारित रेटिंग वरगी करन मान दंडों की और जाने का सुझाव दिया था कि जाधा सेंसर्शिप करने की जरूत नहीं है ये कहीं ना कहीं वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंतरता का हनन करता है तो ऐसे में आप फिल्मों को आयू आधारित रेटिंग्स दे दो जैसे अलग-अलग आयू आधारित रेटिंग होती है यू होती है ए होती है फोर एडल्ट ओनली यू ए होती है तो इस तरीके से अलग-अलग आयू आधारित आप रेटिंग्स वरगी करन कर दो आपको सेंसर्शिप करने की जरूत नहीं है ये कहा था इन दोनों समीतियों ने अब हम यहाँ पे एक बार यह जानेंगे कि आखिर केंद्रिय फिल्म प्रमाणन बोड क्या है यह कैसी काई है यानि क्या यह समिधानी की काई है कि सामविधी की काई है यह कैसे काम करती है इसके क्या काम होते हैं इसको हम इसका मुख्याल्य कहा है इस के उपर अलग-अलग लोगों की भावनाई आहत हो जाती है और censorship करने की बात की जाती है केंद्रिया फिल्म प्रमानन बोर्ड का जिक्र बार-बार आपने सुना होगा तो आईए सबसे पहले हम इस बोर्ड के बारे में जान लेते हैं दोस्तों केंद्रिया फिल्म प्रमानन बोर्ड सूचना और प्रसारन मंत्राले के तहत पहली बात ये किसके तहत आता है सूचना और प्रसारन मंत्राले के तहत एक सामविधिक निकाए है सामविधिक समविधानिक नहीं साम विधिक यानि इसका जो निर्माण है इसका जो गठन है एक विधी के तहत किया गया है बास समझ में आया साम विधिक निकाय है जो सीने मेटोग्राफ अधिनियम 1952 के प्रावधानों के तहत फिल्मों के सारजुनिक प्रदर्शन को विनियमित करता है यानि फिल्म में सारजुनिक तोर पे प्रदर्शित होने से पहले इस केंद्रिय फिल्म प्रमाणन बोड के पास जाती है ये फिल्मों को माइन्यूटली अध्यन करता है कि कोई किसी की धार्मिक भावनाय आहत नहीं हो रही हो ये कुछ आपत्ती जनक ना हो इसमें जो अशली रखना है और किसके तहट ये काम करता है सूचना और प्रसारण मंत्राले के तहट काम करता है अगली बात देखें सिनेमेटोग्राफ अधिनियम 1952 और सिनेमेटोग्राफ प्रमाणन नियम है 1983 का उसके प्रावधानों के अनुसार अच्छा और स्वस्त मनोरंजन माध्यम है सिनेमा के ठीक है तीबी एफसी ध्यान रखेगा प्रमानन बोर्ड द्वारा प्रमानित होने के बाद ही ये प्रमानित करता है कि हां भाई अब इस मूवी को रिलीज किया जा सकता है पबलीक इसको देख सकती है इसमें कोई ऐसी आपत्ति जनक बात नहीं है यान फिल्मों को सारजनिक रूप से प्रदर्शित करने से पहले इस प्रमानन बोर्ड की जो भी कारेवाई है उससे गुजरना पड़ता है इसके पैमानों के उपर मूवी को कसना पड़ता है तब ही जाके वो सारजनिक तोर पे प्रदर्शित की जा सकती है पास समझ में आई का यानि इन सारे के सारे गैर सरकारी सदस्यों को और एक अध्यक्ष को केंद्र सरकार न्यूक्त करती है और यह मुंबई में मुख्याले के साथ कारिय करता है मुंबई में इसका मुख्याले यानि CBFC का मुख्याले कहा है वैसे भी रटने की जरूत नहीं है ज्यादा तर हमारा बॉलिवुड कहां पे केंद्रित है, मुंबई में तो इसका मुख्याल्य है मुंबई में, इतनी बात याद हुई, इसके साथ ही आपको ध्यान रखना है दोस्तों, इसके न नो छेत्रिय कारियाल्य है, कहां कहां है, वो याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपको चाहिए कि नो छेत्रिय कारियाल्य भी हैं इसके, जहां मुंबई, कलकत्ता, चेन नहीं, बैंगलोर्ति, रुवंत पुरम, हैदरबाद, नहीं दिल्ली, कटक और गुहाटी, कि सलहाकार पैनल दुआरा फिलमों की जांच में छेत्रिय कारियाल्यों की सहायता की जाती है, याद जो छेत्रिय कारियाल्य होते हैं, वो भी कहीं न कहीं help करते हैं, जब مुवी, फिल्म को, या सिनेमा को ध्यान से देखा जाता है, कि भाई कुछ आपत्ती जनक नहीं है, केंद्र सरकार दो साल की अबधी के लिए जीवन के विभिन छेत्रों के लोगों को आकरशित करके पैनल के सदस्यों को नामंकित करती है यानि जो पैनल के सदस्य है उनका कारियकाल दो वर्ष होता है ठीक है गैर सरकारी सदस्य है अध्यक्ष छेत्रिय कारियाल्य है वो तोर पे जाती है, अब प्रमानन प्रक्रिया सिनेमेटोग्राफ अधिनियम 1952, सिनेमेटोग्राफ प्रमानन नियम 1983 और केंदर सरकार द्वारा धारा 5B के तहत जारी दिशान निर्देशों के अनुसार है, यानि इन अधिनियमों के तहत और केंदर सरकार के नियमों के तहत य भाई ये U certificate है, इसका UA certificate है, इसका A certificate है, यानि कि एवल adults के लिए है movie, इस तरीके के प्रमाणन ये प्रदान करता है, आपने देखा भी होगा न, movie के साथ लिखा होता है, कि भाई ये कौन सी category में है, U में है, कि UA में है, कि A में है, है न, तो ये सारे काम इसी के होते हैं, अब यदि हम बात करें censorship, censorship लगाने की बात बार-बार चलती है, basically censorship क्या होता है, censorship भाशन सारजनिक संचार, यानि कोई भी जानकारी है, सारजनिक, अन्य जानकारी का दमन है, यूजवली न, लोग तांतरिक देशों में न, censorship को बहुत प्रभावी नहीं माना जाता है, बहुत सार व्यक्तियों का ये मानना होता है, कि सरकारे censorship का प्रयोग कई बार अपने विरोध में उठने वाली आवाजों को दबाने के लिए भी करती है, तो censorship बहुत लोग तांतरिक प्रकृतिका नहीं होता, क्योंकि ये कहीं न, कहीं भाशन और अभी व्यक्तिक इस वतंतरिता का दम है, ऐसा इस आधार पर कहा जा सकता है, कि ऐसी सामगरी को, और इस censorship के आधार पे, ये जो केंदरी फिल्म प्रमानन बोर्ड है, कई आधारों पे फिल्मों को रोक सकता है, जैसे यदि फिल्म में कुछ हापत्ती जनक है, यदि कुछ हानिकारक हो सकता है देश की एकता के लि किसी एक छेतर के लिए, किसी एक जेंडर के लिए, यदि उसमें कुछ हानिकारक सूचनाई है, या जिससे विद्रोव होने की संभावना हो, कुछ सम्वेदन शील है, किसी धर्म के प्रती, या कुछ अस विधाजनक है, जो सामान्यनागरी को द्वारा नहीं देखा जाना चाहिए, इन आधारों पे सैंसर्शिप लगाई जा सकती है, ठीक है, सैंसर्शिप सरकारों, नीजी संस्थानों और अन्यनियंतरक निकायों द्वारा आयोजित की जा सकती है, अलग-अलग ये सैंसर्शिप की बात हो रही है, कि भई सैंसर्शिप क्या होती है, लीगल है तो ऐसे में हमें पता होना चाहिए कि भारत में censorship को कानूनी समर्थन कहां से मिलता है censorship की जो बार-बार बात होती है इसको कानूनी समर्थन कहां से मिलता है तो हमारा अधिनियम है cinematograph अधिनियम 1952 का ये कानून विशेश रूप से कानून दुआरा स्थापित कुछ नियमों और विनियमों के संबंध में भारत में फिल्मों की censorship से संबंधित है ये cinematograph अधिनियम 1952 फिल्मों की censorship से भी संबंधित है इस कानून में प्रमानी करण, censor board की स्थापना और ऐसे board का दायरा प्रदान किया गया है censor board दुआरा, किसी भी आपत्ती जनक सामगरी को हटाने के लिए फिल्मों को censor करने की प्रथा भारत में अपनाई गई है यानि भारत में ये legal है यदि फिल्म के माध्यम से कुछ आपत्ती जनक परोसा जा रहा है तो censor की जा सकती है ठीक है और ये है फिल्म लक्षत दर्शकों के लिए इसका उदेश है क्या है जो दर्शक है उनके लिए उप्युक्त बनाना है यानि आपत्ती जनक ना हो, हानी कारक ना हो, अशलीलता ना फैलाए है ना, असुविधा जनक ना हो, समवेधन शील ना हो तो ऐसे में सेंसर लगाया जा सकता है सेंसर्शिप हमारे देश में लीगल है, इस एक्ट के तहट ठीक है और सेंसर बोर्ड बेसिकली इसको, इस पे सेंसर इन, आपत्ती जनक सामगरी के आधार पे सेंसर लगा सकता है अब यहाँ पे दर्शकों की संख्या प्रतेक फिल्म को जारी किये गए प्रमान पत्र पराधारित होती है, जिसमें दर्शकों कोई है निर्धारित किया जाता है कि वो फिल्म देख सकते हैं, वही है अलग-अलग सार्टिफिकेट मिलते हैं सेंसर शिप के आधार पे ही कि भई यह मूवी केवल बच्चे देख सकते हैं यह बच्चे और एडल्ट दोनों देख सकते हैं यह केवल एडल्ट देख सकते हैं हमें ये पता होना चाहिए कि डीजिटल मीडिया को 2000 के सूचना प्रद्योग्य की अधिनियम की धारा, ये धाराएं याद रखने की जरूरत नहीं है, बस इतना याद रखना है कि केंद्र को ये एक्ट कहीं न कहीं ऐसे मुद्दों जो भारत की संप्रभूता, अखंडता, भ भारत की रक्षा, भारत की सुरक्षा, विदेशी राज्यों के साथ मैत्री पूर्ण संबंध या सारजुनिक विवस्था या किसी भी संगे अपराद को उकसाने से रोकने के लिए एक मध्यस्त तक सारजुनिक पहुँच को अवरुद करने की अनुमती देता है, यानि पानन पोर्ड क्या है, कैसे काम करता है, सैंसर्शिप क्या है, सैंसर्शिप को किस कानून के तहत शक्ती मिली हुई है, क्या क्या प्रोवीजन होते हैं सैंसर्शिप में, है ना, तो मतलब क्यों लगाए जाती है सैंसर्शिप, वो सारी चीज़े देख ली, अब हम यदि दे सिनेमा भाशन और अभिव्यक्ति का एक रूप है सिनेमा लोगों को बड़े स्थर पर प्रभावित करता है यूजवली सब लोग सिनेमा से प्रभावित होते हैं चाहे गाउं हो या शहर हो तो ऐसे में जलता के दृष्टी कौन को उनके व्यवहार को कई तरीके से प्रभाव से प्रभावित कर सकता है मौनों जो ऐसे मुद्दे होते हैं समाज के जैसे महिलाओं से जुड़े हुए मुद्दे है या फिर जो पिछडे तबके हैं उनसे जुड़े हुए मुद्दे हैं यदि उनको ले के अच्छी फिल्में बनाई जाए तो लोगों के व्यवहार में सकारात्मक परिवर्तना सकता है, महिलाओं के लिए, पिछडे तबकों के लिए, है ना, ट्रांसजेंडर्स के लिए, तो सकारात्मक प्रभाव भी पढ़ सकता है, लेकिन नकारात्मक प्रभाव भी तो पढ़ सकता है, ना, साथ ही साथ, मान लिजे, अशलील ता फैल रही है, पोर्नोग्राफी को बढ़ावा दे रहे हो, आप चाइल्ड पोर्नोग्राफी को बढ़ावा दे रहे हो, फिल्मों के माध्यम से, तो इससे कहीं न कहीं न कारात्मक्ता भी तो फैलेगी, अपराध भी तो बढ़ेंगे समाज में, तो फिल्म में कहीं न कहीं समाज का एक पू सामगरियों को हटाना कई बार जरूरी हो जाता है जो अशलील है जो नैतिक तोर पे चुनोतियों उत्पन करती है समाज में तो ऐसे में सैंसर्शिप का इंपोर्टेंस है कि भई सैंसर्शिप को कानूनी एक आधहार है तब ही तो हम सैंसर्शिप लगा कि अशलील सामगरी को या ऐसी सामगरी जो नैतिक तोर पे समाज में गलत प्रभाव पैदा कर सकती है तो ऐसे में इसका censorship का importance हो गया जैसे उधारन के लिए मैंने आपको बताया pornography को अक्सर इस तर्क के तहट censor किया जाता है censor किया जाता है ना भारत में pornography को openly नहीं दिखाया जा सकता खुले आम नहीं दिखाया जा सकता ताकि समाज में अशलीलता ना फैले तो censorship का importance आपने देख लिया कि कहीं न कहीं नकारात्मक जो प्रभाव हो सकते हैं उसको रोकने के लिए हम censorship लगा सकते हैं इसके साथ ही हम देखें online platform की बात करें अभी व्यक्ति की स्वतंतरता के नाम पर कभी कभी घटिया आपत्ती जनक अपमान जनक सामगरी का बढ़ता सतर फैलाया जाता है online platforms की बात हो रही है यहां पर कि भई कोई logic नहीं है कोई सरपैर नहीं है फिर भी भेजे जारे है message एक message मिला चाहे वो भाई चारा खराब कर रहा हो चाहे वो राष्ट्र की एकता खंडता खराब कर रहा हो जाती के अधार पे लोगों को लड़वा रहा हो तो ऐसी सूचनाएं बड़े स्तर पे फैलती है उपर से smartphone सबके पास है उपर से ये smartphone बच्चे भी यूज़ कर रहे है यूवा भी यूज़ कर रहे है तो ऐसे में इस सामगरी से ब्रहमित हो जाते है पोर्नोग्राफिक को आ इसे डिजिटल अपराद जैसे कट्रवाद है आतंकवादी भरती है डिजिटल हैकिंग है चाइल्ड पोर्नोग्राफिक आदी तो ऐसे में online platforms के उपर भी कहीं ना कहीं sensor लगाना बहुत जरूरी हो गया है ठीक है समय की जरूरत है अब censorship के ना कहीं तरीके के प्रकार होते है एक होती है धार्मिक censorship का मतलब क्या है यानि जब किसी निश्चित धर्म को target किया जाए किसी निश्चित धर्म की मान्यताओं का उपहास उड़ाया जाए उसका अपमान किया जाए तो ऐसे में आप धार्मी का धार्म पे censorship लगा सकते हो कि भई इस film के माध्यम से तो किसी धर धर्म का अपमान हो रहा है उपहास उड़ रहा है इससे धार्मिक जो धाचा है हम कहें कि हमारा पंथ निर्पेक्षता का धाचा तूट रहा है भाई चारे की भावना इससे दूशित हो जाएगी तो ऐसे में धार्मिक censorship बोलते हैं यानि किसी निश्चित धर्म दुआरा अ किसी धर्म कि धार्मिक नजरिये से आपति जनक है तो इस पार्ट को हटा दिया जाएगा सेंसर कर दिया जाएगा है ना तो यह हो गई धार्मिक censorship एक होती है राजनीतिक censorship यह राजनीतिक censorship ना बेसिकली लोगतांत्रिक देशों में थोड़ी कम यूज होती है और ऐसे देश लेकिन फिर भी हम यह कह सकते हैं कि यह राजनीतिक censorship तब लागू होगी जब सरकारे अपने नागरिकों से जानकारी वापस लेती हैं बेसिकली आबादी पर नियंत्र न रखने के लिए इसका प्रियोग किया जाता है मुक्त अभीव्यक्ति को रोकने के लिए और विद्रो को ताकि ऐसी मुक्त अभीव्यक्ति विद्रो को बढ़ावा दे मालो कोई एक ऐसी कंट्री है जहां पर इस सरकार अन्याय कर रही है अपने लोगों के बोलने पर पाबंदी लगा रही है लोगों के कल्यान का काम नहीं कर रही है ऐसे में यदि कोई फिल्म बनती है जो इनकी राजनीतिक जो एक हम कहें की इच्छा है उसको रोकती है इनके लिए राजनीतिक तोर पे हानी कारक है तो इस आधार पे सैंसर्शिप लगा देंगे हलकि ये सैंसर्शिप बिल्कुल अलोकतांत्रिक हो सकती है काफी मामलों में बिल्कुल नहीं मतलब काफी मामलों मे अलोगतांत्रिक हो सकती है, लेकिन इस तरीके की censorship भी काफी सारे देशों में लगाई जाती है, भारत में ऐसी censorship basically बहुत कम प्रयोग होती है, जैसे कई लोग इसका example दे सकते हैं कि भाई जो BBC वाली अभी काफी सारी विवाद चल रहे हैं कि release होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, उस पे हम किसी ओर दिन डिसकस करेंगे, लेकिन इस तरीके के मुद्दे राजनितिक censorship का पार्ट हो सकते हैं अब हम देखते हैं सैन्य censorship क्या होती है, मालो किसी फिल्म में सैन्य खूफिया और रणनिती को गोपनिय रखने, सैन्य खूफिया और रणनिती को सामने ला दिया जाए, है ना, इसका इस्तमाल जासूसी का मुकाबला करने के लिए किया जाता है, मालो किसी फिल्म के माध्य से हमारे पूरे सैन्य सरंचना के जो ऐसे गोपनिय जानकारियां होती है उनको यदि दर्शाया जाए फिल्म के माध्यम से जो ये तो हमारी राष्ट्र की एक ताखंड़ता के लिए चुनोती हो सकते हैं तो ऐसे में सैन्य स्थेन पूरे तो ये हैं सेंसरशिप लगाई जा सकती है ठीकर अगली बात है इससे जुड़ी चुनोतियां भी वहाई क्या क्या चुनूतियां होती है censorship अभी तो हमने देखा censorship का importance देखा कि भई कुछ मामनों में censorship सही भी है क्यों सही है मैंने बताया धार्मिक censorship होती है राजनितिक censorship होती है सैन्य censorship होती है लेकिन इस censorship की ना अपनी चुनोतियां भी है कि इसे हम पूरी तरीके से निर्बाद नहीं मांद सकते क्या चुन होती है जी प्रप्रकृतिक नियाय के सारजणिक कानुन में एक मॉलिक सिधान्थ है जब फैसले मॉलिक अधिकारों जैसे बोलने की स्वतंतरता को प्रभावित करतé हैं भारत के सरवोच न्याले ने विभिन अवसरों पर माना है कि सूचना प्राप्त करने और प्रदान करने का दिकार मुक्त भाशन में नहीं थैं यानि कहीं न कहीं censorship जो है वो मुक्त भाषन की जो स्वतंतरता है उसको रोकती है प्राकृतिक न्याई के सिधानत को रोकती है आर्टिकल 19 का उलंखन करती है ठीक है कुछ मामलों में सही censorship है लेकिन कुछ मामलों में गलत भी तो होती है censorship सरकारे अपने हितों का बचाव करने के गलत तरीके से censorship लगाई जा सकती है ना तो एक आलोचना तो इसाधार पर की जाती है censorship की अगली बात चैनात्मक लक्षी करन हो सकता है कि एक वर्ग कुछ भी बना रहा है उस पे आप बार-बार censorship लगा के उसको रोक रहे हो और दूसरे वर्ग को आप प्रोजसाहित कर रहे ह कुछ भी बनाने के लिए आप कैसे भी अत्याचार दिखा दो अन्याय दिखा दो आपको नहीं रोकेंगे लेकिन एक वर्ग को रोक रहे हैं एक तरीके की filmों को रोका जा रहा है दूसरे तरीके की filmों को यानि ऐसी फिल्मे जो आपका प्रचार प्रसार करें आपको बढ़ स्वतंतरता पर अंकुष यदि इस तरीके से censorship का प्रियोग होता रहा तो यह कहीं न कहीं कलात्मक स्वतंतरता पर भी अंकुष लगना होगा साथ ही बढ़ती असहिश्वनुता और लोक लुभावन उपाए यह भी आरोप लगाया गया है कि वास्त्विक नियमन की तुलना मे नियमों का अधिक दुरुपयोग होगा यदि हम censorship जैसे मुद्दों पे भोत बारी किसे नहीं सोचेंगे तो इसका दुरुपयोग हो सकता है लोगों के मोलिक अधिकारों का उलंगन हो सकता है यह चैनात्मक हो सकती है यह कलात्मक स्वतंतरता का उलंगन कर सकती है है ना और एसे में जब सरकार ने लोक लुभावन फर्जी खबरों को नदर अंदाज करते हुए सरकार विरोधी आज़ेंडे पर अंकुष लगाने की कोशिश की ऐसा भी बहुत सारे मामलों में देखा गया है कि जब फरजी कबरों को रोका नहीं गया लेकिन जो सरकार के विरुध है सरकार हम कहें कि कई मामलों में सरकार की सच्चाई दिखा रहे हैं या फिर कई मामलों में सरकार की अलोजना कर रहे हैं ऐसे में सरकार सेंसर्शिप लगा देगी तो ये कहीं न कहीं भेद भाव परक हो विव्यक्ति के मोलिक अधिकार और अधिकार के लिए समिधान में नहीं प्रतिबंदों के अनुरूप लगाए गए प्रतिबंदों के बीच संघर्ष उत्पन हुए हैं यानि मोलिक अधिकार फंडमेंटल राइट और इन फंडमेंटल राइट पर अनेक प्रकार से कुछ युक्ति-ूक्त प्रतिबंदा लगाए गए हैं जैसे आप आर्टिकल उन्निस भी पढ़ते हो ना में कि censorship कब उचित है कब अनुचित है यदि नियमों के अनुरूप censorship लगती है सब के साथ समानता पूर्वकाधार पर सैंसर्शिप लगते हैं तो गईय न कहीं सैंसर्शिप सही है लेकिन यदि उन नियमों का दुरुपयोग होता है यदि हम लक्षित तरीके से censorship का प्रयोग करते तो ये कही ना कहीं लोगों के समानता का जो अधिकार है उसका उलंगन करता है तो ऐसे में जरूरी है censorship के नियमों का निश्पक्षता से पालन किया जाएं तो ये हम बोल सकते हैं अपने नागरिकों के मोलिक अधिकारों की रक्षा करना राज्य का दाइत्व है और censorship को मनजूरी देते समयं हर कारवाई उचित प्रतिबंधों के बराबर होगी यानी मोलिक अधिकारों की रक्षा करने के साथ साथ हमें यह देखना पड़ेगा कि कलात्मक अभी सकती के उपर रोक ना लगे और कुछ ऐसी सामगरी भी सामने ना आए यानि निश्पक्षिता के साथ सेंसर्शिप के कानूनों को हम लागू कर सकते हैं रूल्स को हम लागू कर सकते हैं तो दोस्तों आज की पूरी-परी चर्चा में हमने काफी सारी चीज़े पढ़ी जिसमे जो सदस्यों के न्यूकती होते हैं किन-किन अधिनियमों के तहत ये काम करता है सेंसर्शिप क्या होती है कानूनी समर्थन कौन सा एक्ट देता है सेंसर्शिप को कितने तरीके की सेंसर्शिप होती है ये हमने देखा और कहीं न कहीं हमने देखा सेंसर्शिप के समक्ष चु स्वस्त रहिए, मस्त रहिए, जैहिंज भारत, all the best.